valentine's day आ रहा है तो फिर रेड वेलवेट केक के ऑर्डर्स के तो लाइन लगे होंगे। कोई ऑर्डर husband ने वाइफ के लिए दिया होगा तो कोई वाइफ ने अपने husband के लिए। खैर, जिसका भी हो, पर रेड वेलवेट होगा। तो उसे बनाने में बड़ी ही टेंशन होगी कि उसे डेकोरेट कैसे करें। एक ही डिज़ाइन तो सारे केक में बना नहीं सकते हैं। सिंपल से बेकरी स्टाइल बना बना के बोर हो गए हैं तो चलिए ये वाली डिज़ाइन ट्राई कीजिएगा, जिसमें बहुत ही कम समय लगेगा, बिना फिनिशिंग के भी आप केक डेकोरेट कर पाइएगा। और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। तो यहाँ पे नॉर्मल मैंने क्रम कोट किया, उसके बाद थोड़ा सा थिन लेयर के साथ ये केक की आइसिंग कर ली हूँ। ऊपर में बिल्कुल भी अच्छे से फिनिशिंग नहीं दी, बस इक्वल कर ली एंड साइड में केक कॉम्ब चला दी हूँ। उसके बाद क्या है, रेड वेलवेट का क्रम्स ढेर सारा मैं बना के रख ली हूँ, जिससे कि मैं इजीली यूज़ कर सकूँ। तो रेड वेलवेट का क्रम्स आप भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं, जिससे कि वैलेंटाइन डे के जो काफ़ी सारे मेहनत हैं वो आपके ईजिली निकल जाएँगे। तो ये देखिए, ऊपर में मैं डेकोरेट कर रही थी, पर हल्का सा हाथ लग गया और नीचे गिर गया थोड़ा सा क्रम्स। और जहाँ से मैं स्टार्ट आई मीन जहाँ पे मैं ख़त्म की हूँ, थोड़ा सा कर्व दे करके वहीं पे गिर गया था। फिर उसे वैसे तो छोड़ नहीं सकती थी, तो मैंने सोचा चलो साइड्स को कवर कर देती हूँ। दिमाग में चल रहा था कौन से डिज़ाइन बनाऊँगी, ये ऐसे गिर गया, पूरी जगह पे कहीं नहीं गिरा, लेकिन थोड़ा सा साइड में गिरने के चलते वो पूरा जगह ही ख़राब लग रहा था। फिर मैं उसे क्या कि थोड़ा सा तिरछा डिज़ाइन दे करके साइड्स को अपोजिट साइड को चाहती तो मैं उस साइड भी कर देती, बट वो वाला मुझे अच्छा नहीं लगा। तो मैं सोची क्यों ना उसके ऑपोजिट साइड को, जैसे जो सामने से जहाँ पे केक कॉम चला है उसके ऑपोजिट में उसे कवर कर दी एंड टॉप में उसके उल्टे में उसे कवर कर दी। फिर यहाँ पे कोई भी नोज़ल आप ले सकते हैं, जो भी आपके पास हो उस नोज़ल से सबसे बड़ा, उससे छोटा, उससे छोटा, उससे छोटा, ऐसे करके फ्लावर बना दी। अल्टरनेटिव वाला डिज़ाइन जो होता है, एक साइड में केक का डिज़ाइन एंड दूसरे साइड प्लेन, तो ये भी अच्छा लगता है। बहुत ही जल्दी है, फिनिशिंग की भी ज़रूरत नहीं है एंड कस्टमर कोई डिज़ाइन नहीं भेजें तो इस तरीके से आप केक डेकोरेशन कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी डेकोरेट हो जाएगा एंड रेड वेलवेट के क्रम्स यूज़ करने से केक जो है वो प्रॉपर वे में पता चलता है। एंड वैलेंटाइन डे में मोस्टली सब लोगों को रेड केक ही चाहिए होता है, तो आप क्रम्स का मैक्सिमम यूज़ करके बहुत ही ईजी और जल्दी केक की डेकोरेशन कर पाएंगे। तो यहाँ पे मैं स्टार नोज़ल से ही ड्रॉप वाले फ्लावर्स बनाई थी, बट वो सुंदर नहीं लग रहा था, तो मैं क्या की कि शेल नोज़ल ले ली एंड जहाँ जहाँ पे भी मैं ड्रॉप वाले फ्लावर्स बनाई थी उसी के ऊपर में शेल नोज़ल से ड्रॉप वाले फ्लावर्स बना दी एंड जो उसका टिप था उसके ऊपर मैं गोल्डन वाले बॉल्स लगा दी हूँ। और देखिए हमारा केक कितना सिंपल एंड सोबर सा लग रहा है, लग रहा है ना बहुत ही प्यारा। और ये केक को डेकोरेट करने में आप तो जान ही रहे हैं, फास्ट फॉरवर्ड मैंने वीडियो को नहीं किया है, तो मुश्किल से मुश्किल आपको चार से पाँच मिनट लगेंगे और आपका ये केक डेकोरेट हो जाएगा। इतनी जल्दी आप अपना ऑर्डर एक और पूरा कर लेंगे। मैंने भी ये डिज़ाइन इसलिए बनाई थी क्योंकि और भी ऑर्डर्स थे जो कि आपको आगे वीडियो में देखने को मिल जाएगा कि कितने सारे केक्स थे। एंड कभी-कभी होता है कि इवनिंग में चार पाँच हैं, दिन में तीन चार है, तो सबको बनाते बनाते इतना टाइम नहीं होता है, न्यू डिज़ाइन कुछ समझ में नहीं आती।
तो red velvet cake में ना सबसे बड़ा प्लस पॉइंट यही होता है कि आप उसके क्रम्स के ज़रिए केक को अच्छे से कवर कर सकते हैं, केक को एक न्यू लुक दे सकते हैं। और ऑर्डर्स चाहे कितने भी हों, आप जल्दी अपने ऑर्डर को पूरा करके फ्री हो सकते हैं। तो देखिए, ये केक तो मैंने पूरा कर दिया और बाकी केक्स है, उसे भी मुझे डेकोरेट करना है। एक और केक है, इसका डेकोरेशन भी मैं जल्दी शेयर करूँगी आपके साथ। ये भी है, ये और भी एक केक है। तो यहाँ पे मैं क्या की कि यह हस वाइफ ने husband के लिए किया था। तो यहाँ पे इस टाइप का ना आप जो हैप्पी बर्थडे वाला टैग होता है, डिफरेंट टाइप का जो एक ही में आता है, आपको बेकरी के शॉप पे या फिर होलसेल मार्केट में आप कर देंगे तो होलसेलर के पास पचास रुपये, सत्तर रुपये में आपको बल्क में मिल जाएगा, जिसमें डिफरेंट टाइप के जो केक टॉपर्स होते हैं, बर्थडे वाले टैग होते हैं, वो आपको मिलते हैं। तो यहाँ पे मैंने हैप्पी बर्थडे वाला मंगाया है, जो कि मैं ऑनलाइन ही परचेज़ की हूँ अमेज़न से। और इसमें मैंने पहले, क्योंकि आप जानते ही हैं सब्सक्राइबर का नेम भी लिखती हूँ, तो वो मैंने ये क्वीन वाले सेम तरीके के केक पे क्वीन वाले के साथ सब्सक्राइबर नेम साक्षी वो लिख दिया था। बट ये जो ओरिजिनली मुझे ऑर्डर मिला था वाइफ ने husband के लिए दिया था, तो यहाँ पे मैं मूछ वाला ये केक जो टैग होता है बर्थडे वाला वो लगा दी, हैप्पी बर्थडे लिखा हुआ, और हमारा केक रेडी है। बिल्कुल लग रहा है ना, देख के ही कोई भी जान जाएगा कि ये जेंट्स के लिए केक है। इस टाइप का आप नॉर्मल बर्थडे टैग लगा करके कर सकते हैं, पर्सनल वाला लुक दे सकते हैं। तो मिलती हूँ फ्रेंड्स अगले वीडियो में। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। Thank you for watching.